नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है rojgar with Pramod YouTube channel पर। दोस्तों आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर दो करने जा रहे हैं। आज का सेट नंबर दो है। इसके पहले हम लोग कल एक नंबर प्रैक्टिस सेट किए थे, आप लोगों ने बढ़िया रिस्पांस दिया है, आप लोगों ने देखा है, और आज दूसरा स्टार्ट हो रहा है। तो दोस्तों इसमें आपको मिलते हैं कितने प्रश्न, टोटल बीस प्रश्न, क्योंकि आपके पेपर में बीस प्रश्न आने हैं, जो कि हर एक प्रश्न यहाँ पर प्रीवियस ईयर के हैं। इन बीस प्रश्नों में से आपका जवाब कितने, आ, कितने प्रश्नों के जवाब आप दे पाते हैं, हमें लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अपने साथ में पेपर पेन लेकर बैठें और हर एक सवाल लगाने का प्रयास करें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे सभी लोग। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, दिया गया है, किसी मूलधन पर पाँच वर्ष के लिए प्राप्त साधारण ब्याज मूलधन का दो बट्टे पाँच है, ब्याज की वार्षिक दर क्या है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है ब्याज की वार्षिक दर, ठीक है। यहाँ से ध्यान से समझिएगा, समय क्या दिया है दोस्तों, पाँच वर्ष दिया गया है। जो ब्याज है वह मूलधन का क्या है, दो बट्टे पाँच है। तो दो बट्टे पाँच का मतलब क्या हो जाएगा, दो बट्टे पाँच का मतलब ये हो जाएगा, किसका दो बट्टे पाँच है ब्याज, मूलधन का। तो पाँच जो है यह मूलधन है और ब्याज क्या हो जाएगा इसमें, इसमें ब्याज क्या हो जाएगा दो, ठीक है। अगर ब्याज दो है, मूलधन क्या है पाँच है, तो यहाँ से आप जानते हैं भैया साधारण ब्याज का जो फार्मूला होता है, सिंपल इंटरेस्ट बराबर का क्या होता है, एस आई बराबर क्या होता है, पी आर टी बट्टे सौ होता है, पी आर टी बट्टे सौ होता है। क्लियर है। ब्याज क्या है दो, मूलधन क्या है तो यहाँ पर पाँच है, रेट ही आपसे पूछा गया है, आर का मान पूछा गया है, समय यहाँ पर पाँच है, बट्टे क्या कर देंगे सौ कर देंगे। पाँच पच्चे पच्चीस चौका सौ, दो का गुना चार में कर देंगे तो आर का मान क्या हो जाएगा यहाँ से चार दूनी आठ परसेंट, आर का मान आठ परसेंट इसका सही आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में दिया गया है तो ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है और ये हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। क्लियर है, कोई दिक्कत परेशानी इसमें आपको नहीं होगी दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, प्रश्न नंबर दो। चलिएगा, प्रश्न नंबर दो आपकी स्क्रीन पर आ गया है। अब आप लोग इसको हल करके बताइए क्या होगा इसका सही उत्तर। बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा।
जल्दी से आप लोग हल करेंगे, बताएंगे इसका सही उत्तर क्या होगा। देखिए क्या कहा गया है, तीन नोटबुक और छः पेन का मूल्य तीन हज़ार रुपये है। उतनी ही धनराशि से एक नोटबुक और बारह पेन खरीदे जा सकते हैं। राजू पंद्रह पेन खरीदता है, उसे कितनी धनराशि देनी होगी? यानी राजू पंद्रह पेन खरीदा तो वो चाह रहा है कि पंद्रह पेन हम खरीदें तो उसे कितनी धनराशि देनी पड़ेगी। देखिए क्या यहाँ पर कैसे लगाएंगे इसको हम लोग। तीन क्या है, तीन नोटबुक, ठीक है, और कितना पेन, छः पेन। ये जो क्रय मूल्य है इसका वो कितना है, टोटल तीन हज़ार रुपये है। यानी तीन पेन सॉरी तीन नोटबुक और छः पेन का जो मूल्य है वह तीन हज़ार रुपये है, तीन हज़ार है यहाँ पर, ठीक है। उतने ही धनराशि में यानी तीन ही हज़ार रुपये में पैसा कितना है, तीन हज़ार है। एक नोटबुक, नोटबुक कितना, एक, लेकिन इस बार पेन कितने हैं तो बारह पेन है, बारह पेन खरीदा, लेकिन पैसा कितना लगा है, तीन ही हज़ार लगा है। तो यहाँ से यह निकालिए एक नोटबुक या एक पेन का जो मूल्य है वह कितना है। हमें किसका पूछा है, राजू कितना पेन खरीदना चाहता है, पेन खरीदना चाहता है, तो हम ये निकालेंगे कि एक पेन का मूल्य क्या है। तो पेन से ही मतलब रखेंगे हम लोग, नोटबुक से कोई मतलब नहीं, हमें पेन का ही निकालना है। यानी हमें पेन का निकालना है, मूल्य क्या हो जाएगा। पेन का निकालने के लिए क्या करिए, जिसका निकालना होता है, ये दो समीकरण है, दो समीकरण को हल करने का तरीका होता है, जिसका निकालना है बस उसको छिपा लीजिए, उसको छिपा लीजिए, बाकी तिरिया गुना कर देंगे। आप तीन हज़ार का तीन में तीन तीन नौ हज़ार हो जाएगा, एक का गुना एक का गुना तीन हज़ार में तो यहाँ पर तीन हज़ार, नौ हज़ार में से तीन हज़ार घटा देंगे तो क्या बचेगा, छः हज़ार बचेगा। अंतर लेना होता है, छः हज़ार यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, छः हज़ार हो जाएगा बटे। अब क्या करना है, ये जो बराबर में तीन हज़ार है इसको छोड़ दीजिए, बाकी अब यहाँ से आप क्या कर लीजिए, बारह का गुना तीन में और छः का गुना एक में, बारह तीन छत्तीस और छः कम छः, छत्तीस और छः का अंतर क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा, ठीक है, बटे तीस कर देंगे, तीस से भाग देंगे यहाँ पर, तीस से दूना साठ, यानी यहाँ से हो जाएगा दो सौ। यानी एक पेन का जो मूल्य आया है वह कितना आया है, दो सौ रुपये आया है। कितना पेन खरीदना है, तो पेन खरीदना है भैया पंद्रह पेन, एक पेन का मूल्य दो सौ है तो पंद्रह मूल्य, पंद्रह पेन का जो मूल्य होगा कितना हो जाएगा, पंद्रह से गुना कर देंगे यहाँ पर।
पंद्रह दूना तीस यानी तीन हज़ार, ठीक है। तो पंद्रह पेन का जो मूल्य होगा तीन हज़ार रुपये होगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा तीन हज़ार रुपये। क्लियर है? ऐसे इस सवाल को हल करने होते हैं दोस्तों, समीकरण बनाना है, समीकरण को हल करने हैं और समीकरण को हल करने का सबसे आसान और सिंपल तरीका यही होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर तीन है आपके स्क्रीन पर। चलिए प्रश्न नंबर तीन आपके सामने दिया गया है और क्या बोला गया है इस सवाल में, एक बार सभी लोग बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। सबसे पहले दोस्तों आप लोग सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे, समझेंगे तो सवाल आप बना पाएंगे, और नहीं समझ पाएंगे तो सवाल नहीं बना पाएंगे। देखिए कहा है कि पांच संख्याओं का औसत बत्तीस है, संख्या कितनी है पाँच, तो इसका जो सम होगा कितना हो जाएगा, सम क्या हो जाएगा। देखिए पांच संख्या है, औसत बराबर क्या होता है, औसत बराबर होता है योग बट्टे संख्या यानी सम बट्टे नंबर। क्लियर है, हमें सम निकालना है तो औसत गुना यहाँ पर नंबर कर देंगे। तो नंबर यानी संख्या कितनी है पाँच है, औसत क्या है बत्तीस है, तो यहाँ से योग क्या हो जाएगा इसका बत्तीस पंजे एक सौ साठ, ठीक है, एक सौ साठ यहाँ से हो जाएगा। क्लियर। अब आगे कहा गया है कि यदि एक संख्या हटा दी जाए, अगर एक संख्या हटा देंगे, एक संख्या ज्यों ही हटाएंगे दोस्तों संख्या कितनी हो जाएगी, अब अब संख्या तो चार हो जाएगी, इसका योगफल क्या हो जाएगा, संख्या चार हो जाएगा। लेकिन औसत क्या हुआ है दोस्तों, औसत अट्ठाईस हो गया है, ठीक है, औसत कितना हो गया है अट्ठाईस हो गया है, ठीक है। तो अट्ठाईस का गुना चार में करना है तो अट्ठाईस चौको क्या हो जाएगा, अट्ठाईस दूना छप्पन और छप्पन दूना पाँच सौ बारह, सॉरी छप्पन दूना एक सौ बारह, छप्पन दूना एक सौ बारह यहाँ से हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब कहा है कि जो संख्या हटाई गई है, जो संख्या हटाई गई है वह बता दीजिए कितना हो जाएगा। तो दोनों का अंतर निकाल देंगे, यहाँ से दोनों का अंतर निकाल दीजिए, जो आएगा वही तो संख्या हटाई गई है, ठीक है। तो यहाँ से दस में से दो गया तो आठ बचेगा, पाँच में से एक गया तो चार यानी अड़तालीस हो जाएगा। जो संख्या हटाई गई है वह संख्या क्या थी, अड़तालीस थी। जो संख्या हटाई गई है दोस्तों वह संख्या क्या था आप बताएंगे भैया, अड़तालीस वह संख्या था। क्लियर है। देखिए एक तो तरीका यह था लगाने का, ठीक है, और एक तरीका बिल्कुल ही शॉर्टकट है, उसको भी समझ लीजिए कैसे लगाना है। दो तरीके से सवाल को बताते बता रहे हैं और दोनों तरीका में सबसे बेहतरीन तरीका जो अब बता रहे हैं वह है। देखिए क्या था, एक बात समझिए, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाइए। यहाँ पर एक।
ग्रुप है, इसमें पाँच लोग हैं। कितने लोग हैं इस ग्रुप में? पाँच लोग हैं, जिनका औसत अगर पंद्रह है, औसत पंद्रह है, तो औसत मतलब होता है कि हर एक व्यक्ति का मान क्या है, औसत आयु जो है वो क्या है, पंद्रह पंद्रह है। मान लीजिए औसत आयु पंद्रह है तो हर एक व्यक्ति का औसत आयु क्या हो जाएगी, पंद्रह पंद्रह। ठीक, अगर इसमें से एक व्यक्ति निकल जाए तो उसके बाद भी औसत पंद्रह रहे, ठीक है, तो इसका मतलब हुआ जो व्यक्ति निकला है उसका उम्र क्या था, पंद्रह साल था। लेकिन अगर एक व्यक्ति निकलेगा इसमें से और औसत घट जाएगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो व्यक्ति निकला है उसका जो उम्र है वह पंद्रह से ज़्यादा रहा होगा, तभी घटा है। ठीक है भाई, अगर एक व्यक्ति यहाँ से निकल जाए और औसत में कमी आ जाए तो इसका मतलब हुआ जो व्यक्ति निकला है उसका उम्र पंद्रह से ज़्यादा रहा होगा, तभी तो कमी हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर समझिए, इस सवाल में, इस सवाल को समझिए, इसी मेथड पर ये जो सवाल है इसी पर लगाना है, कैसे लगाएंगे। देखिए औसत क्या था दोस्तों, औसत बत्तीस था। औसत क्या था, बत्तीस था। जब एक व्यक्ति हटा है, यानी एक संख्या जब हटा है तो औसत क्या हुआ, अट्ठाईस हुआ। औसत में कितना की कमी हुआ है, दो की कमी हुआ है, सॉरी अट्ठाईस चार बत्तीस, चार की कमी हुआ है। तो इसका मतलब जो संख्या हटा है वो कहीं ना कहीं बत्तीस से ज़्यादा रहा होगा। इसमें क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। कितना जोड़ेंगे, औसत में कितनी कमी हुई, चार। संख्या कितना हुआ है, घटने के बाद संख्या कितना हुआ है, चार, यानी चार चौको सोलह की, सोलह यहाँ पर जोड़ेंगे तो सोलह जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें सोलह जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा, अड़तालीस। ठीक है, ये इसको बोलते हैं थॉट प्रोसेस, यानी सोच कर सवाल को हल करने का यह तरीका होता है और ये सबसे बेस्ट तरीका होता है दोस्तों। हमारा औसत का वीडियो है, पूरा का पूरा औसत हमने पढ़ाया है बेहतरीन तरीके से। आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। हर एक सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट बेहतरीन सवाल है, बेहतरीन उसमें सोल्यूशन है। क्लियर है? चलिए उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए होंगे। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं और यहाँ लेते हैं प्रश्न नंबर चार। चलिए दोस्तों, प्रश्न नंबर चार है आपके स्क्रीन पर। क्या है इसमें कि यदि बहत्तर बाइंडर बाईस दिनों में सात सौ बीस किताबें बाइंडिंग कर सकते हैं तो बारह दिनों में छः सौ साठ किताबें बाइंडिंग करने के लिए कितने बाइंडरों की आवश्यकता होगी। देखिए यहाँ से एम वन डी वन बटे H, M one, M one D one H one बटे डब्लू वन, इसी कंसेप्ट पे यह सवाल लगने वाला है। डब्लू क्या होता है? वर्क यानी कार्य, कार्य हमेशा नीचे लिखा जाता है। इस प्रकार से देखिए फार्मूला ये बनता है M one D one H one बटे डब्लू वन बराबर M two D two H two बटे डब्लू टू। एम क्या है? मैन, डी का मतलब डे, एच का मतलब हावर्स, जो दिया रहेगा वही आपको लिखने हैं। डब्लू का मतलब वर्क होता है। आइए यहाँ पर कितने बाइंडर हैं भैया? तो बहत्तर बाइंडर हैं। बहत्तर बाइंडर जो हैं वह बाईस दिनों में किताब को बाइंडिंग कर सकते हैं। ठीक है, कितनी किताबें हैं? तो किताबों की संख्या जो है वह कितनी है? तो यहाँ पर दे रखा है सात सौ बीस किताबें हैं। तो किताब जो संख्या है, जो कार्य है वह तो नीचे लिखा जाएगा, बट बराबर बराबर में यहाँ पर बारह दिनों में, बारह दिन में कितने बाइंडर, यानी यहाँ पर, यहाँ पर बाइंडर को यक्स मान ले रहे हैं, बटे कितनी बाइंडिंग करनी है किताब में, छः सौ साठ करनी है। बस इसी को हल कर दीजिए। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, बहत्तर से बहत्तर कैंसिल, छः दूनी बारह, छः से काटेंगे ग्यारह बार में कैंसिल, दो से काटेंगे तो ग्यारह बार में कैंसिल, ग्यारह का गुना ग्यारह में, तो यक्स का मान क्या हो जाएगा? एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस, यानी एक सौ इक्कीस बाइंडर की आवश्यकता होने वाली है। एक सौ इक्कीस बाइंडर की आवश्यकता होगी बारह दिनों में छः सौ साठ किताब बाइंडिंग करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ से एक सही हो जाएगा। क्लियर है भाई? चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न नंबर पाँच है आपकी स्क्रीन पर। आप लोग बताएं भैया इसका आंसर क्या होगा। आप सभी दोस्त बताएंगे इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा, कमेंट करके बताएंगे। लगाइए आप लोग सवाल को, आप सभी लोग सवाल को लगाइए और कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। तीस सेकंड का टाइम आपके पास है, आप लोग पहले प्रयास करेंगे। चलिए, हाँ देखिए यहाँ पर चौरासी सौ रुपये को पी क्यू आर के बीच क्रमशः दो बटे तीन संबंधे तीन संबंधे एक बटे दो के अनुपात में बांटा गया है। आर का हिस्सा क्या है? किस अनुपात में बांटा गया है? दो बटे तीन।
संबंधे तीन संबंधे एक बटे तीन के अनुपात में बांटा गया है। देखिए जो अनुपात में नीचे दिया गया है तीन, अनुपात दोस्त कभी भी बटे में नहीं होता है, तो कैसे इसको सिंपल फॉर्म में चेंज किया जाएगा। तो नीचे जो तीन है बटे में तीन है उसका आप क्या कर दीजिए, लसो ले लीजिए और इन लसो जो आएगा सभी में गुना कर देंगे तो लसो तीन नहीं आने वाला है, तीन का लसो तीन आएगा तो तीन का गुना दो बटे तीन में करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा दो संबंधे तीन का गुना तीन में कर देंगे तो तीन तिया नौ हो जाएगा संबंधे और यहाँ से एक हो जाएगा। टोटल कितने रुपए हो रहे हैं अनुपात में, तो नौ एक दस एक दो बारह, बारह अनुपात टोटल हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन रुपए में टोटल कितने हैं, तो रुपए में चौरासी सौ है, तो ये चौरासी सौ के बराबर हो जाएगा, ठीक है। एक अनुपात का मान बारह सत्ते चौरासी सात सौ, एक अनुपात का मान सात सौ। आर का पूछा है, आर का कितना है, यह पी है, यह क्यू है और यह क्या है, आर है। तो आर का अनुपात कितना है, एक अनुपात, एक अनुपात का मान क्या है, सात सौ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सात सौ रुपये, ऑप्शन नंबर एक, सात सौ रुपये आर का हिस्सा है। आर का हिस्सा सात सौ है, तो आप बताएंगे, कमेंट कर देंगे जरा, पी और क्यू का हिस्सा कितना होने वाला है। पी और क्यू का अलग अलग बताएंगे कितना कितना आएगा हिस्सा। चलिए अगला प्रश्न देखिए भैया, अगला प्रश्न जो कि प्रश्न नंबर छः आपके सामने है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। प्रश्न नंबर छः आपके सामने है, इसका आंसर बताएंगे क्या होगा। किसी संख्या के 20% का 25% 250 के बराबर है, उस संख्या का 35% क्या है। चलिए वो संख्या नहीं पता, उस संख्या को हम कुछ समय के लिए यक्स मान लेते हैं। किसी संख्या का 20%, यक्स का 20%, 20% का मतलब एक बट्टे पाँच होता है। इसका भी 25%, 25% का मतलब एक बट्टे चार, ये किसके बराबर है, ये बराबर है किसके, 250 के। तो वह संख्या क्या हो जाएगा, वो संख्या क्या हो जाएगा, देखिए पाँच चौको बीस, बीस का गुना दो सौ पचास में करेंगे तो बीस का गुना दो सौ पचास में करिए, दो सौ पचास गुना बीस, वो संख्या क्या हो जाएगा, दो सौ पचास गुना बीस। गुना मत करिए, बस इतना लिख दीजिए, ठीक है। लेकिन पूछा उस संख्या का पैंतीस परसेंट निकालिए, इसका भी क्या करना है, इसका भी आपको पैंतीस परसेंट का मान बताना है, तो इसका पैंतीस परसेंट निकाल दीजिए। अब देखें भैया, दो जीरो से दो जीरो यहाँ पर कैंसिल कर देंगे, ठीक है। अब गुना कर दीजिए इसका, पच्चीस दूना पचास हो जाएगा, पचास का गुना पैंतीस में।
पचास गुना पैंतीस, ये तो जीरो हो जाएगा। पाँच पच्चीस पच्चीस हासिल का दो, पाँच तिया पंद्रह दो सत्रह, यानी सत्रह सौ पचास, ठीक है, सत्रह सौ पचास इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सत्रह सौ पचास। क्लियर है दोस्त, कोई दिक्कत परेशानी आपको यहाँ तक? अच्छा, एक बार एक बार जो है जितने भी कैंडिडेट हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप लोग वीडियो को देख रहे हैं, एक बार वीडियो को लाइक करेंगे और अगर आपको सवाल समझ में आया है तो एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में वाई टाइप कर देंगे फटाफट। अगर सवाल समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में वाई टाइप कर देंगे, जिससे हमें भी पता चल जाए कि आप लोगों को भाई सवाल समझ में आ रहे हैं। चलिएगा अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर सात है भैया आपके सामने, और ये है आपके सामने प्रश्न नंबर सात। उन विद्यार्थियों की अधिकतम संख्या ज्ञात कीजिए जिनके बीच एक एक हज़ार तीन चॉकलेट और सत्ताईस सौ तीन कैंडी इस प्रकार वितरित की जा सके कि प्रत्येक विद्यार्थी को समान संख्या में चॉकलेट और कैंडी मिले। तो अधिकतम संख्या की बात किया है, जब अधिकतम की बात करता है तो क्या निकालते हैं, इनका मौसा निकालते हैं। तो आपको क्या करने हैं, एक हज़ार तीन, एक हज़ार तीन और सत्ताईस सौ तीन का क्या निकालना है, मौसा निकालना है, ठीक है। तो मौसा क्या होता है, बड़ी से बड़ी संख्या होती है, तो बड़ी से बड़ी संख्या होती है मौसा, ठीक है। तो इसमें सबसे बड़ी संख्या क्या है, तैंतीस है। तो तैंतीस से एक हज़ार तीन और सत्ताईस सौ तीन कटेगा तो इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, तैंतीस। क्लियर है, इसका आंसर क्या होगा, आप भाग देकर चेक कर लीजिए ऑप्शन से, इसको लगा भी सकते हैं कॉन्सेप्ट से। बाकी सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, आप ऑप्शन का यूज करके आंसर बताइए। तो तैंतीस से भाग करेंगे एक हज़ार तीन में कट गया तो इसका मतलब क्या है, देखिए मौसम का जो परिभाषा होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूरा पूरा विभाजित कर दे। तो अगर तैंतीस को मौसम मानते हैं, तैंतीस इन दोनों संख्याओं को विभाजित करेगा तो ही मौसम हो सकता है। अब देखिए तैंतीस में आप देखते हैं भैया ग्यारह और तीन है, ग्यारह क्या है और तीन है, ग्यारह और तीन है तो एक हज़ार तीन ना तो ग्यारह से कटने वाला है ना तो तीन से कटने वाला है। मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो तैंतीस है यह आंसर नहीं होगा। इसके बाद इससे बड़ी आती है उनतीस, उनतीस से भाग देकर चेक कर सकते हैं। उनतीस में जब आप एक हज़ार तीन में भाग देंगे तो उनतीस तिया तीन नौ सत्ताईस बचेगा दो, तीन दूना छः दो आठ, सत्तासी यानी तेरह बचेगा, एक सौ तैंतीस हो जाएगा। उनतीस के पहाड़े में एक सौ तैंतीस नहीं आता है, मतलब साफ है कि उनतीस भी इसका आंसर नहीं होगा। अब बचता है उन्नीस, उन्नीस से भी भाग देंगे तो यह नहीं कटेगा। अब बचता है सत्रह, सत्रह से चेक कर लीजिए सत्रह से कटेगा कि नहीं कटेगा। सत्रह से भाग देकर चेक करेंगे, एक हज़ार तीन में सत्रह से भाग देकर चेक कर लीजिए, सत्रह पच्चीस सत्रह सत्रह से भाग देंगे, सत्रह पचे पचासी, सत्रह पचे पचासी, बचेगा कितना पंद्रह, तीन उतारेंगे एक सौ तिरपन, सत्रह नवा एक सौ तिरपन, यानी उनसठ बार में यह कट जाएगा। ये तो कट रहा है सत्रह से, तो क्या चेक करेंगे यहाँ पर, क्या सत्ताईस सौ तीन भी सत्रह से कट रहा है, तो इसको भी भाग देकर चेक करेंगे, इसको भी आप भाग देकर ही चेक कर लेंगे। सत्ताईस सौ तीन को भाग देंगे सत्रह से, अगर ये भी कट गया तो मतलब सत्रह इसका आंसर हो जाएगा। सत्रह एक कम सत्रह बचेगा दस, जीरो उतारेंगे सौ हो जाएगा। सत्रह पंजे पचासी, पंद्रह बचेगा, ठीक है, तीन उतारेंगे एक सौ तिरपन, सत्रह नवा एक सौ तिरपन, यानी एक सौ उनसठ बार में कट गया। मतलब हो गया, यह साफ है कि सत्रह से पूरा पूरा डिवाइड हुआ है, तो सत्रह ही क्या है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, सत्रह इसका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप विकल्प का यूज करके आंसर बताएंगे। देखिए लसो और मौसो दोनों के लिए ही सबसे बेहतरीन तरीका होता है ऑप्शन से। ऑप्शन से हल करेंगे तो सवाल आसानी से हल होगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, आइए अगला प्रश्न है आपके सामने। यह हमें इस सवाल में क्या कहा गया है, एक मेज का विक्रय मूल्य अड़सठ सौ पचहत्तर रुपये है, यदि लाभ प्रतिशत पच्चीस प्रतिशत है तो मेज का क्रय मूल्य बताइए। लाभ परसेंट कितना है, पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का मतलब एक बटे चार होता है, यानी क्रय मूल्य का अनुपात चार था तो एक के लाभ पर बेचा गया, यानी कितने में बेचा गया, पाँच अनुपात में बेचा गया, यानी विक्रय मूल्य का अनुपात क्या है, पाँच। तो पाँच अनुपात का मान यहाँ पर दिया है, कितने में बिका है, अड़सठ सौ पचहत्तर में बिका है, अड़सठ सौ पचहत्तर में बिका है। ठीक है, तो क्या पूछा है, क्रय मूल्य पूछा है, चार अनुपात का मान निकालना है, तो चार अनुपात का मान निकालेंगे, अड़सठ सौ पचहत्तर बटे पाँच गुना चार, पाँच से भाग देंगे, पाँच एकम पाँच।
पाँच तिया पंद्रह, एक बचेगा जगह अट्ठारह, पाँच तिया पंद्रह, तीन बचेगा और जगह सैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, दो बचेगा, पाँच पच्चीस पच्चीस। अब चार का गुना कर देंगे, चार पंजे बीस हासिल का दो, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस हासिल का तीन, और चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह के पाँच हासिल का एक, चार कम चार एक पाँच, पचपन सौ इसका क्रय मूल्य आ जाएगा। पचपन सौ इसका क्रय मूल्य आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक में दिया गया है और ये हो जाएगा इसका सही आंसर पचपन सौ पंद्रह, सॉरी पचपन सौ, पचपन सौ इसका सही उत्तर है। कोई दिक्कत परेशानी हो तो बताएंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में, आप लोग बताएंगे कोई दिक्कत हो तो, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखेंगे प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ है आपके सामने, लगाएंगे एक बार आप लोग, क्या होगा इसका सही उत्तर। किसी वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से साठ प्रतिशत अधिक है, यदि बीस प्रतिशत छूट दी जाए तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए किसी वस्तु का जो अंकित मूल्य है क्रय मूल्य से साठ परसेंट अधिक है। अगर सीपी हम मानते हैं, सीपी मानते हैं सौ, तो जो एमपी है अंकित मूल्य है साठ परसेंट ज़्यादा यानी एक सौ साठ में एक सौ साठ है, ठीक है, अंकित मूल्य एक सौ साठ है। इस पे क्या मिलता है, बीस परसेंट का छूट मिलता है, यानी एक सौ साठ का, एक सौ साठ में बीस परसेंट का छूट यानी कितने में बिका, तब यह अस्सी परसेंट पर बिका है। इसका मान निकाल देंगे सोलह बटे एक सौ अट्ठाईस, यानी जो एस पी है वह कितना है, एक सौ अट्ठाईस है, एक सौ अट्ठाईस है। देखिए एक सौ अट्ठाईस आएगा कि नहीं आएगा, आठ सौ अड़तालीस हासिल का चार, आठ एक आठ छः चार बारह, यानी यहाँ से सारा चीज़ आपके सामने आ गया है, सभी चीज़ें आपके सामने आ गई हैं। सी पी सौ है, एम पी एक सौ साठ है और एस पी एक सौ अट्ठाईस है। क्रय मूल्य, अंकित मूल्य, विक्रय मूल्य निकल गया। लाभ प्रतिशत क्या होता है, क्रय मूल्य पर जितना, क्रय मूल्य से जितना अधिक है वही लाभ होता है। सौ का सामान था एक सौ अट्ठाईस में बेचा गया तो सौ से कितना ज़्यादा बिका, अट्ठाईस पर, यानी कितने परसेंट का फायदा हुआ, अट्ठाईस परसेंट का, अट्ठाईस परसेंट का फायदा हुआ है ऑप्शन नंबर तीन।
ऑप्शन नंबर तीन, सौ से जितना ज़्यादा होता है उसी को फ़ायदा बोलते हैं। अगर मान लीजिए कोई संख्या है जिस जो सौ परसेंट है, वो बेच दिया गया तिरानवे परसेंट पर, तिरानवे परसेंट, तो कितने का नुकसान हो गया यहाँ पर? यहाँ फ़ायदा हुआ कि नुकसान? सौ से कम हुआ, इसका मतलब नुकसान कितने का? सौ से ही पता करते हैं, कोई भी चीज़ सौ पर ही फ़ायदा नुकसान होता है। अगर ज़्यादा है सौ से तो फ़ायदा, सौ से कम है तो नुकसान। यहाँ पर सात परसेंट का नुकसान हो जाएगा। क्लियर है? बताएंगे आप लोग, कोई दिक्कत परेशानी इसमें? अगला प्रश्न देखेंगे और प्रश्न नंबर दस है आपके स्क्रीन बोर्ड पर। चलिए बताइए इसका उत्तर क्या होगा। इस सवाल में कहा गया है कि एक बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है जिसकी आधार त्रिज्या सत्तर सेंटीमीटर, ऊंचाई क्या है यहाँ पर चौदह सेंटीमीटर है। एक बेलन है इस प्रकार से, यहाँ पर एक इस प्रकार से क्या है दोस्तों, यहाँ पर बेलन है, ठीक है, ये बेलन है जिसकी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है, जिसकी आधार का जो आधार का त्रिज्या है, जो यहाँ पर रेडियस है त्रिज्या, वह कितना दे रखा है, त्रिज्या यहाँ पर सत्तर दे रखा है, और इसकी हाइट जो है ऊंचाई कितना दे रखा है, ऊंचाई यहाँ पर चौदह सेंटीमीटर दिया गया है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, अगर इसको आप ढकना चाहते हैं किनारे किनारे से या इस पर कुछ लपेटना चाहते हैं तो इसका जो कर्व हिस्सा होगा वही कवर होगा, उसी को वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बोलते हैं, यानी वही आपको निकालना है। तो अगर आप इसको ढकेंगे ऐसे, मान लीजिए अगर आप इसमें रस्सी बांध रहे हैं ऐसे गोलाई में, तो गोलाई में ऐसे बांधते जाएंगे, इसका मतलब आप क्या कवर कर रहे हैं, एक वृत्त की परिधि कवर कर रहे हैं, टू पाई आर कवर कर रहे हैं, टू पाई आर, और इसमें साथ ही साथ ऊंचाई बढ़ रही है, ऊंचाई बढ़ रही है, यानी ये पूरा क्या हो जाएगा, बेलन का यही वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है। भाई समझने का प्रयास करिए। अगर मान लीजिए यहाँ पर आप बैट वैट मैच वैच खेलते हैं नहीं खेलते हैं, मैच जब खेलते हैं, जो बैट जब लाते हैं तो बैट में देखते हैं नहीं, उसमें उसकी जो मुट्ठियाँ होती है पकड़ने वाली, तो उसमें रस्सी लपेटा होता है। वो रस्सी एक धागा जो लपेटा होता है, एक फेर एक फेरा जब लपेटेंगे, मतलब एक वृत्त वह किस पे लपेटा जा, जा रहा है, वो लपेट किस पे रहे हैं, उसके ऊपरी हिस्से पर, यानी वह वृत्त के आकार में लपेटा जा, जा रहा है। ठीक है, जब वृत्त के आकार में लपेटा जा रहा है तो वह क्या कवर कर रहा है, वृत्त की परिधि कवर कर रहा है। ठीक है, परिधि क्या होती है, टू पाई आर. ऐसे जब लपेटते जाएंगे लपेटते जाएंगे तो इसकी ऊंचाई भी बढ़ती चली जाएगी, तो ऊंचाई भी कवर कर लिया, यानी एच से गुना कर देंगे, तो इसका फार्मूला बन जाता है two pi R H, two pi R H, two pi R H. Pi का मान बाईस बटे सात होता है, यानी ग्यारह आएगा इसमें। इसका मतलब साफ हो गया कि जो ऑप्शन ग्यारह से कट गया वही इसका आंसर हो जाएगा।
देखिए पाँच तीन आठ नौ ये तो नहीं कटेगा, यह ऑप्शन सही नहीं होगा। छः दो आठ चार ये भी नहीं कटेगा। यहाँ पर आएंगे छः पाँच ग्यारह में से तीन गया आठ, ये भी नहीं कटेगा। छः छः बारह में से एक गया तो ग्यारह, ग्यारह आ गया, इस ग्यारह आ गया तो इसका मतलब ये जो ऑप्शन है वह ग्यारह से कटेगा, यानी ऑप्शन नंबर चार, चार इकसठ सौ साठ ग्यारह से कटेगा, तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा। सवाल को सॉल्व नहीं करना था दोस्तों, आपको ग्यारह की विभाज्यता का नियम चेक कर लेना था, ठीक है। ग्यारह की विभाज्यता का नियम चेक करेंगे तो आंसर आपके सामने आ जाएगा, ठीक। ये फार्मूला होता है, लगाएंगे तब पर भी ये इतना ही आएगा, लगाएंगे तब पर भी इतना ही आएगा दोस्तों। क्लियर है? एक बार थम्स अप करके बताएंगे सभी दोस्त। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर यहाँ पर ग्यारह है, बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा। तीस सेकंड का समय लीजिए दोस्तों आप लोग और आंसर बताइए क्या होगा। नौ हज़ार रुपये को अस्सी प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित उधार दिया जाता है। बारह महीने का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? देखिए बारह महीने में कितने अर्धवार्षिक होंगे? दो अर्धवार्षिक होंगे। दर क्या है? अस्सी परसेंट जो कि वार्षिक है, ये भी छमाही में देंगे तो आधा हो जाएगा, छमाही में देंगे तो आधा हो जाएगा, यानी नौ हज़ार तो मूलधन है, दो छमाही है, दो ऐसे टांगे खींच लेंगे, ठीक है। तो अस्सी परसेंट का आधा यानी चालीस परसेंट, नौ हज़ार का चालीस परसेंट, ये पहला छमाही, ये दूसरा छमाही, नौ हज़ार का दोस्तों चालीस परसेंट निकाल देना है, तो क्या हो जाएगा यहाँ से दो जीरो से दो जीरो यहाँ पर कैंसिल, नौ चौको छत्तीस, तीन सौ साठ हो जाएगा, और नौ चौको छत्तीस सौ, पहले वर्ष छत्तीस सौ मिलेगा, छत्तीस सौ यहाँ भी आएगा, ठीक है, छत्तीस सौ यहाँ भी आएगा। दूसरा वर्ष में जब जाएंगे तो दूसरा वर्ष, तो दूसरा वर्ष जो है दोस्तों, दूसरा वर्ष इस नौ हज़ार पर तो ब्याज लेगा ही लेगा, लेकिन छत्तीस सौ पर भी ब्याज लेगा, तो नौ हज़ार पर छत्तीस सौ, नौ हज़ार पर चालीस परसेंट ब्याज लेगा तो छत्तीस सौ मिलेगा, लेकिन ये जो पहले वर्ष में ब्याज मिला है इस पर भी ब्याज लेगा, यानी छत्तीस सौ रुपये पर भी यह ब्याज लेगा कितना, चालीस परसेंट।
दो जीरो से कैंसिल, और यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ पर जीरो चार छः चौबीस के चार हासिल का दो, चार तीन बारह दो चौदह, यानी एक सौ चौवालीस एक जीरो, ठीक है। ये टोटल क्या हो गया, यही टोटल क्या है यहाँ पर, ये टोटल यही होता है चक्रवृद्धि ब्याज। यही क्या है, टोटल चक्रवृद्धि ब्याज है। और ऊपर वाला देखा जाए तो ये जो ऊपर वाला है यह दो साल का यानी दो साइकिल का साधारण ब्याज हो जाएगा। लेकिन ये जो नीचे एक सौ, चौदह सौ चालीस है, यह दो साल या दो साइकिल का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर हो जाएगा। आपसे चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, जोड़ दीजिए सबको, छत्तीस दूना बहत्तर सौ यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर बहत्तर सौ अब प्लस चौदह सौ चालीस जोड़ेंगे तो जीरो चार चार दो छः और सात एक आठ, यानी कितना यहाँ पर छियासी सौ चालीस रुपये ये सात चक्रवृद्धि ब्याज मिलेंगे। छियासी सौ चालीस ऑप्शन नंबर चार, क्लियर है। छियासी सौ चालीस ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको सवाल समझ में आए होंगे। अगला प्रश्न लेते हैं आपकी स्क्रीन पर। अगला प्रश्न है, आइए प्रश्न नंबर बारह है दोस्तों। देखिए प्रश्न नंबर बारह बहुत ही लाजवाब प्रश्न है। इसमें समय कैसे बचाना है इस पर हम लोग बात करेंगे। देखिए दशमलव एक का स्क्वायर प्लस दशमलव जीरो एक का स्क्वायर करना है, तो इसको आप स्क्वायर करके जोड़े ओड़ेंगे, ऐसे करेंगे। लेकिन इसको दोस्तों आप डिजिटल सम से लगा दीजिए। कैसे लगाएंगे, एक का स्क्वायर एक होगा प्लस दशमलव से कोई लेना देना नहीं है, फिर एक का स्क्वायर एक होगा, एक एक कितना हो जाएगा दो, यानी इसका जो डिजिटल सम है वह आ रहा है दो। तो अगर ऑप्शन जो सही होगा उसका भी डिजिटल सम दो ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर तीन आ रहा है, यहाँ पाँच आएगा, यहाँ तीन आ रहा है, यहाँ पर दो आ रहा है, तो यही ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है। तो डिजिटल सम बहुत बेहतरीन तरीका होता है, आप लोगों को आना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है आपके सामने, यदि छः पेनों का क्रय मूल्य पाँच पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए छः जो पेन है, छः पेन का सीपी वह बराबर है पाँच पेन के एसपी के।
तो सी पी बटे एस पी निकाल देंगे यहाँ से, सी पी बटे एस पी कितना हो जाएगा, पाँच बटे छः, यानी पाँच का सामान खरीदा गया है, छः में बेचा गया, कितने का फ़ायदा हुआ है यहाँ पर, एक का फ़ायदा, यानी एक का लाभ किस पर, पाँच पर, गुना सौ कर देंगे तो पाँच से काटेंगे बीस, पाँच सौ बीस परसेंट। कितने परसेंट का फ़ायदा होगा, बीस परसेंट का फ़ायदा होगा, बीस परसेंट का यहाँ पर फ़ायदा होगा, हानि नहीं होगा दोस्तों, लाभ होगा, ये नहीं होगा सही, हानि वाला नहीं सही होगा, लाभ होगा। लाभ में कितना परसेंट, तो बीस परसेंट, ऑप्शन नंबर दो। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह दिया गया है आपकी स्क्रीन पर। कहा गया कि एक व्यापारी अपने माल पर क्रय मूल्य से पचास परसेंट अधिक अंकित करता है। क्रय मूल्य मान लेते हैं उसका सीपी जो है वह सौ मान लेते हैं, तो कितना अधिक अंकित करता है, यानी एमपी क्या हो जाएगा, पचास परसेंट अधिक अंकित करता है, यानी एमपी जो है एक सौ पचास हो जाएगा। क्लियर है। चलिए फिर आगे कहा गया है कि तथा बीस परसेंट छूट देता है, तो बीस परसेंट छूट देता है तो बेचता कितने में है, एसपी इसका निकाल देंगे, तो एक सौ पचास का बीस परसेंट छूट दिया है, मतलब कितना में बेचा है, अस्सी परसेंट पे, तो एक सौ पचास का अस्सी परसेंट निकाल देंगे, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, पंद्रह बाटे एक सौ बीस, यानी बिका कितने में, एक सौ बीस में बिका है। ठीक, तो छूट देने के बाद व्यापारी को कितने प्रतिशत का लाभ होता है। देखिए जो लाभ होता भी हमने क्या इसके पहले सवाल बताया है कि जो लाभ होता है वह क्रय मूल्य पर होता है, सौ से ज़्यादा है तो लाभ है, सौ से कम है तो हानि है। अब एक सौ रुपये का क्रय मूल्य का सामान बेचा गया कितने में, एक सौ बीस में, तो ज़्यादा में बिका, कितना ज़्यादा में, बीस में, तो बीस परसेंट का यहाँ पर फ़ायदा है यानी लाभ है, बीस प्रतिशत का यहाँ पर लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, उम्मीद है कि आप सभी को सवाल समझ में आ गए होंगे। अगला प्रश्न लेते हैं आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न नंबर पंद्रह। चलिए दोस्तों बताइए, पंद्रहवां प्रश्न आपके सामने है, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर क्या होगा जरा बताएंगे आप लोग। कहा गया कि दो संख्याओं का गुणनफल सात सौ बीस है, उनका महत्तम समापवर्तक चार है, तो इन संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक बताइए। आप जानते हैं कि जो पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर L C M into H C F होता है। हमें क्या निकालना है, लघुत्तम निकालना है। लघुत्तम निकालना है तो यह क्या हो जाएगा, मौसों से भाग कर देंगे इसमें, ठीक है, मौसों से भाग कर देंगे, यानी दोनों संख्याओं का गुणनफल क्या है तो 720 है, बटे क्या कर देंगे मौसों यानी 4 कर देंगे, 4 से भाग देंगे तो कितना बार में जाएगा, अट्ठारह चौक बहत्तर, अट्ठारह बार में जाएगा एक जीरो, यानी 180 इसका क्या हो जाएगा, लघुत्तम हो जाएगा। 180 लस होगा ऑप्शन नंबर 1। क्लियर है। अगला प्रश्न, चलिए अगला प्रश्न नंबर 16 है, बताइए इस प्रश्न का आंसर क्या होगा। एक गोले की त्रिज्या 50 प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, इसके आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। चलिए भैया, 50% का मतलब होता है कितना, एक बटे दो, एक बटे दो होता है। यानी पहले गोले की त्रिज्या कितनी थी, 2 थी, अब कितना हो गया, एक बढ़कर 3 हो गया, ठीक है। यह अनुपात हमने निकाल दिया। गोले की त्रिज्या की बात कर रहे हैं, गोले का जो आयतन होता है वह है त्रिज्या की 3 घात पर डिपेंड करता है। गोले का आयतन क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। तो त्रिज्या के 3 घात पर डिपेंड करता है, तो इसका आप 3 घात कर देंगे, 3 घात कर देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से हो जाएगा 8 संबंधे 27। देखिए तो कितने परसेंट की वृद्धि हो गई आयतन में, यहाँ पर 8 से 27 हुआ है, तो कितने की वृद्धि हो गई दोस्तों, 19 की वृद्धि हुआ है। किस पर, 8 पर, ठीक है। 19 की वृद्धि किस पर, 8 पर, गुना 100, गुना 100। अच्छा, एक बटे आठ परसेंट का मान होता है साढ़े बारह, एक बटे आठ का मान होता है साढ़े बारह परसेंट, एक बटे आठ का मान क्या होता है साढ़े बारह, तो यहाँ पर 19 का गुना कर देंगे तो बारह दशमलव पाँच में आप क्या करेंगे, 19 का यहाँ पर गुना करेंगे दोस्तों। 19 का गुना करेंगे तो 19 का पहाड़ा पढ़ देंगे, उन्नीस पाँचे पंचानवे के पाँच हासिल का नौ, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस और नौ क्या हो जाएगा यहाँ से, नौ आठ सत्रह और तीन एक चार, हासिल का क्या बचेगा दोस्तों, चार बचेगा, दशमलव यहाँ पर आ जाएगा। और उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस चार तेईस, उन्नीस चार तेईस, यानी दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत इसका उत्तर होगा। दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत किस विकल्प में दिया गया है? तो यहाँ पर विकल्प नंबर दो में दिया गया है और यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है भाई? एक बार आप लोग बताते रहें, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं ना है इस सवाल में। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं आपकी स्क्रीन पर और प्रश्न नंबर सत्रह है आपके सामने। देखिएगा क्या कहा गया है कि यहाँ पर बोला गया है यदि यक्स का 45 प्रतिशत वाई के 15 प्रतिशत के बराबर है तो यक्स संबंधी वाई का मान क्या होगा। यक्स का 45 परसेंट यह बराबर किसके है? वाई के 15 परसेंट के बराबर है। क्लियर? परसेंट से परसेंट कैंसिल, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी यक्स बटे वाई का मान निकाल लेंगे तो यक्स का अनुपात क्या हो जाएगा एक, वाई का क्या हो जाएगा दोस्तों तीन हो जाएगा। यानी एक संबंधित तीन, यक्स यक्स संबंधी वाई का मान क्या हो जाएगा एक संबंधित तीन, एक संबंधित तीन, एक संबंधित तीन, ऑप्शन नंबर चार। क्लियर है? ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है बत्तीस से पहले की सभी अभाज्य संख्याओं का औसत कितना होगा। अब बत्तीस से पहले सभी अभाज्य संख्या कौन कौन सी हैं? सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? दो, उसके बाद प्लस तीन, उसके बाद प्लस पाँच, प्लस सात, प्लस ग्यारह, प्लस तेरह, प्लस सत्रह, प्लस का उन्नीस, तेईस, प्लस उनतीस, प्लस बत्तीस से पहले पूछा गया इकतीस भी ले लेंगे। और टोटल कितनी संख्याएं हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह से भाग कर देंगे दोस्तों। अब इसका ज़रा आप लोग कैलकुलेशन करके बताइए क्या होगा, कौन सा विकल्प सही होगा। आप लोग आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में। क्लियर है? आपको जोड़ना है, ग्यारह से भाग करने हैं, कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे दोस्तों। चलिए आगे हम चलते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर यहाँ पर उन्नीस।
ये टाइम एंड वर्क का बहुत बेहतरीन सा प्रश्न है। बोला गया है स्वप्निल सोलह दिनों में सोफा बना सकता है, यह सोलह दिन में सोफा को बना सकता है, ठीक है, सोलह दिन में सोफा बना सकता है, लेकिन रेवती के साथ मिलकर काम करते हुए एक सौ अट्ठाईस बटे सत्रह दिनों में पूरा कर सकता है। अब यहाँ पर रेवती भी साथ में मिल गया, रेवती प्लस स्वप्ननील, अब ये जो है दोनों मिलकर एक सौ अट्ठाईस बटे सत्रह दिन में काम पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है यदि रेवती अकेले काम कर करती है तो उसे कार्य पूरा करने में कितने दिन लगेंगे। चलिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सोलह ऊपर वाले का लसा लेना है टोटल काम निकालने के लिए, सोलह और एक सौ अट्ठाईस, तो इसका आंसर, इसका जो लसा होगा एक सौ अट्ठाईस ही आएगा, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। और इसमें जब भाग देंगे इससे ये कितनी बार जाएगा, कितनी बार जाएगा दोस्तों, यह जाएगा सत्रह बार में, ठीक है, सत्रह बार में। अब देखिए स्वप्निल का जो क्षमता है, अकेले क्षमता क्या आया है, आठ आया है, दोनों का मिलाकर कितना है, तो दोनों का मिलाकर सत्रह है। तो यहाँ पर आप बताइए ज़रा रेवती का जो क्षमता है वह कितना होगा, भाई नौ होगा, ठीक है, नौ होगा। अब टोटल काम कितने हैं, एक सौ अट्ठाईस काम है, एक सौ अट्ठाईस काम है, और एक सौ अट्ठाईस काम को रेवती अकेले नौ की क्षमता से करेगी तो कितना दिन लेगी भैया, तो एक सौ अट्ठाईस बट्टे नौ दिन लेगी। तो आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस बट्टे नौ, ऑप्शन नंबर एक। क्लियर है, एक सौ अट्ठाईस बट्टे नौ, ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर तीन सौ चौरासी मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को बारह सेकंड में पार करती है। अच्छा, अगर खंभे को पार करेगी तो कितनी वह दूरी कवर करेगी, सिर्फ और सिर्फ अपनी ही दूरी को कवर करेगी दोस्तों, क्योंकि खंभे की लंबाई दूरी नहीं होती है। तो तीन सौ चौरासी बटे क्या हो जाएगा बारह, यह स्पीड निकल रहा है ट्रेन का।
तो बारह तिया छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, बत्तीस मीटर प्रति सेकंड स्पीड है ट्रेन का। लेकिन आगे भी एक बात बोला गया है, दो ट्रेनें हैं तथा विपरीत दिशा में चल रही समान लंबाई दूसरी रेलगाड़ी को भी बारह सेकंड में पार करती है, तो दूसरी दूसरी रेलगाड़ी की आपको गति बतानी है। ये पहली रेलगाड़ी की गति है, दूसरी की बतानी है। तो दूरी देखिए, दूसरी को जब पार करेगी तो समान लंबाई की दूसरी ट्रेन है, तीन सौ चौरासी मीटर पहली ट्रेन है, दूसरी भी इतनी है, तो टोटल दूरी कितना हो जाएगा, टोटल दूरी क्या हो जाएगा यहाँ से, तो यहाँ पर टोटल दूरी जो हो होगा दोस्तों वह तीन सौ चौरासी का दो गुना, यानी चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह के छः हासिल का एक, तीन दूना छः एक सात, सात सौ अड़सठ हो जाएगा। दूरी बराबर चाल गुना समय होता है। चाल क्या है, बत्तीस प्लस एस टू इंटू समय क्या है, बारह है, तो बारह से भाग करेंगे यहाँ पर, बारह छः बहत्तर दो और बारह छः बहत्तर, चार बचेगा बारह चौक अड़तालीस। एस टू का निकालेंगे मान तो चौंसठ माइनस बत्तीस कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर बत्तीस। दूसरे भी ट्रेन का जो स्पीड है वह कितना है, तो बत्तीस ही है, बत्तीस मीटर प्रति सेकेंड। क्लियर है भाई। चलिए, तो ये बीस प्रश्न हम लोग किए हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी सवाल समझ में आए होंगे। ठीक है, आप लोगों ने कितने प्रश्न बना पाए हैं इन बीस प्रश्नों में से, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर बाकी मिलते हैं कल अगले प्रश्न को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।